नमस्कार फ्रेंड, कैसे हो आप लोग। फ्रेंड Bhupi tech में आप लोग का फिर से स्वागत है। और फ्रेंड आज के वीडियो में जो बताने वाला हूँ, ये वीडियो आपका पूरा का पूरा फेसबुक रिलेटेड है, क्योंकि आप फेसबुक पेज फेसबुक चलाते हैं और फेसबुक पे आप पोस्ट भी करते हैं और फेसबुक आप क्रिएट भी करते हैं। लेकिन ऐसा होता है कि फेसबुक का जो पेज होता है वो आप जो नाम होता है वो कोई भी नाम आप मतलब आप स्टार्टिंग में तो ऐसा करते हैं कि मतलब फेसबुक पेज आप बना लेते हैं और नाम कोई भी रख देते हैं, लेकिन आप फेसबुक जब चलाने लगते हैं, आपका अच्छा खासा रिव्यू अच्छा खासा व्यू आने लगता है, तो आपको लगता है नहीं ये आपका पेज जो है ये नाम सही नहीं है। तो आपको उस समय मतलब रियलाइज़ होता है कि आप नाम चेंज पहले अगर कर दिए होते तो अच्छा रहता, नाम आपको ये रखना था या फिर वो रखना था। तो मतलब आपको लगता है कि नाम आपका परफेक्ट नहीं है आपके मतलब वीडियो के हिसाब से, तो आप मतलब ऑटोमेटिक क्या करना चाहते हैं, नाम अपना चेंज करना चाहते हैं। तो नाम चेंज करने का सेटिंग मैं आपको पूरा का पूरा बताऊंगा, क्योंकि नाम चेंज करना मतलब बहुत ही सिंपल नहीं है फेसबुक पेज का। तो आप वीडियो को पूरा का पूरा ध्यान से देखिएगा और हमारे हमारे पेज को भी फॉलो कीजिएगा, ताकि इस तरह का आपको ट्रिप आपको मिलता रहेगा। तो हम जैसे कि अपने मोबाइल के स्क्रीन पे जाते हैं, अपना फेसबुक जो पेज है उसे हम नेम जो है नेम को हम कैसे चेंज मतलब कैसे चेंज होता है उसे हम आपको करके दिखाते हैं। तो गाइस हम अपने मोबाइल के स्क्रीन पे आ चुके हैं और हम फेसबुक को अपना ओपन करते हैं। फेसबुक में अपना ओपन करने के बाद हम पेज यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारा जो यहाँ पे कौन सा जो भी पेज, मेरा ये दो पेज है, तो हम कोई भी पेज यहाँ से मतलब ओपन करके केवल आपको सेटिंग बताएंगे कि आप अपना नेम कैसे चेंज कीजिएगा। तो आप जैसे कि देख सकते हैं कि हमारा ये पेज आपका ओपन हो चुका है। पेज ओपन होने के बाद आप क्या काम करना होगा, आपको सबसे पहले यहाँ पे आप देख रहे हैं आपका जो आइकॉन है फेसबुक पेज का, आपको आइकॉन में क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद इस तरह का आपका पेज आएगा। ये मेरा नया फेसबुक पेज है एकदम है, तो इस तरह ही मतलब आपको हम आपको दिखा रहे हैं कि किस तरह आप नेम को चेंज कीजिएगा। तो सेकंड में आपको क्लिक करना होगा इस बॉक्स में, इस बॉक्स में आप क्लिक करेंगे तो आपको इस तरह का ऑप्शन आपको यहाँ पे दिखाई देगा। इतना सारा आपका ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है। ये सारे ऑप्शन आपको दिए गए हैं। इसमें आपको कौन सा आपको कौन सा मतलब ये जो ऑप्शन दिया हुआ है कौन सा ऑप्शन में आपको सिलेक्शन करना होगा, ध्यान से देखिएगा, वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, नहीं तो आपको समझ में नहीं आएगा। तो हम आपको बता रहे हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं प्राइवेसी सेंटर, प्राइवेसी सेंटर में आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा।
प्राइवेसी सेंटर में क्लिक करेंगे तो ये आपका पेज फिर से ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं ऊपर में कॉर्नर में राइट साइड में ये तीन एक बार दिया हुआ है, तो उसमें आपको तीनों तीन बार जो दिया हुआ है उसमें आपको क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं चार ऑप्शन और आपका दिया हुआ है, privacy center home, privacy policy, other policy and article और सेटिंग। तो इस नीचे का जो सबसे नीचे का आप सेटिंग देख रहे हैं, नीचे का ऑप्शन जो देख रहे हैं, सेटिंग में आपको इंटर करना होगा। सेटिंग में इंटर करेंगे तो इसमें लिखा हुआ है फेसबुक सेटिंग और आपका इंस्टाग्राम सेटिंग। तो इंस्टा आपको फेसबुक सेटिंग हम करना चाह रहे हैं तो फेसबुक सेटिंग को हम यहाँ से क्लिक करेंगे। फे, फेसबुक सेटिंग क्लिक करने के बाद ही आप देख सकते हैं ऊपर में हमारा पेज सेटिंग है, लिंक अकाउंट है। तो हमें पेज को नाम जो है, पेज का नाम जो है वो चेंज करना है। तो पेज सेटिंग जो दिया हुआ हमारा, तो पेज सेटिंग जो है हमारा ऊपर का आप देख सकते हैं, इसे हम क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं ऊपर में नेम भूपी फुल इंटरटेनमेंट जो हम मेरा नेम है वो आपका नेम दिया हुआ है। तो इस जगह में आपको फिर से क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद मेन जगह आपका यही आता है। ये जो जगह है सबसे मेन जगह है जहाँ पे आप फेसबुक का पेज चेंज कर सकते हैं और कोई मतलब ऐसा सेटिंग नहीं है जहाँ से आप पेज फेसबुक का पेज सेटिंग मतलब चेंज कर पाएँ। यही वो जगह है जो आप फेसबुक का पेज अपना है, अपना अनुसार आप उसे चेंज कर सकते हैं। तो ये जो जगह मैं दिखा रहा हूँ, ये जगह में आपको क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद आप जो नाम है उसे आप डिलीट करके आपका जो नाम है वो नाम आपको देना होगा। देने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं रिव्यू चेंज, रिव्यू चेंज कीजिएगा, अभी मैं नहीं करूँगा, आपको यहाँ पे करना है रिव्यू चेंज। तो आपके पास एक बार में अगर सेव चेंज आ जाता है सक्सेसफुली तो अच्छा है। अगर किसी तरह का एरर आता है तो आप घबराइएगा मत, वो एरर किसी कारण से नहीं आ रहा, वो टेक्निकल प्रॉब्लम से आता है, तो आप उसे छोड़ दीजिएगा, बैक कर जाइएगा। तो आपका क्या होगा, तीन से चार दिन लगेगा, ये आपका संग संग में आपका चेंज नाम नहीं होगा। आप तीन से चार दिन के बाद आप देखिएगा, आप जो नाम दिए थे फेसबुक पेज का वो आपका अपडेट हो जाएगा। तो ये वीडियो यहीं तक था फ्रेंड। आपको अगर हमारी वीडियो अच्छी लगती होगी तो ये पेज को ज़रूर फॉलो कीजिएगा ताकि इस तरह का आपको टिप मिलता रहे। Thank you for watching.